हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उज्जवल और आप सभी का welcome करता हूं आपके अपने YouTube channel nature lover पर। आप मेरे वीडियोस पे बहुत कमेंट कर रहे हैं कि एडेनियम में Flowering नहीं आ रही है और बहुत से लोगों ने कमेंट किया Flowering आ रही है तो दो ही दिन में बर्ड फ्लावर खिलने से पहले ही बर्ड्स गिर रहे हैं। तो ये बहुत ही नॉर्मल और ज़्यादातर होने वाली प्रॉब्लम है। नहीं अगर आपके पास फ्लावर हो रहे हैं तो आपने सही से कुछ टिप्स फॉलो नहीं की होंगी जो मैंने पुरानी वीडियोस में बताया कि एडेनियम की प्रूनिंग भी ज़रूरी है, एडेनियम को फर्टिलाइज़र भी ज़रूरी है, तो वो पुरानी वीडियोस देख लें। और जिन लोगों के में फ्लावर्स आ गए हैं और फ्लावर खिलने से पहले ही बर्ड्स गिर रही हैं या फिर फ्लावर जो है वो ज़्यादा दिन टिक नहीं रहे हैं, फ्लावर आज निकला और तुरंत ही गिर गया, तो ऐसा नहीं है। एडेनियम में तीन चार दिन तक फ्लावर रहते हैं और कभी-कभी हफ्ते भर तक रहते हैं, तो ये कॉमन बात है। तो बहुत से लोगों का आज फ्लावर जो है निकला और तुरंत गिर गया या फिर बर्ड्स बनी और बर्ड्स ही पूरी पूरी गिर गई, तो ये इसे रोकने के लिए मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। आपके एडेनियम की जो सॉइल होती है उसको आपको ज़्यादा जब Flowering स्टार्ट हो जाए तो ज़्यादा भिगोना नहीं है। अगर आप उसमें ज़्यादा पानी डालेंगे तो आपके फ्लावर की जो पकड़ है वो प्लांट के स्टेम से कमज़ोर हो जाएगी और आपके जो फ्लावर निकल रहे हैं ये गिरने लगेंगे। वो देखिए इसमें तो बहुत सारे अब उपसम में आ रहे हैं। और, और दिखाता हूँ आपको, ये कैक्टस का टावर है, इस पर वीडियो बनाऊंगा। देखिए जैसे इसमें आ रहा है, तो ये सब मेरे कम से कम हो गए हैं चार पाँच दिन पुराने फ्लावर्स, तो आपने देखे होंगे पुरानी वीडियोस में भी लगे हुए थे जी। तो इसमें यही है कि आपको जो वाटरिंग है वो कम कर देनी है और फ्लावर के ऊपर से नहीं देनी है। फ्लावर के ऊपर से अगर आप देते हैं पानी तो उसके यहाँ पे पानी भर जाएगा और यहाँ से उसका कनेक्शन जो है वो बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो जाएगा प्लांट की स्टेम से। तो इसलिए पानी जो है वो आप डायरेक्ट सॉइल में डालें और कम से कम डालें इतना जितना प्लांट को ज़रूरी हो। ये मेरे बड़े-बड़े अरेबिकम्स हैं इधर रखे हुए हैं और इसमें अभी Flowering नहीं है, इसमें ग्रोथ हो रही है। डोरमेसी के बाद बहुत लेट ग्रोथ हुई क्योंकि इसमें थोड़ी फंगल प्रॉब्लम आ गई थी। आपको दिखा देता हूँ ये, पर अभी मैं इसमें थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट कर रहा हूँ जिससे ये ठीक हो जाए। और मेरा प्लांट का देखिए नीचे कितना है इसमें दिक्कत, पर मैं इसे ज़्यादा भी टच नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि यहाँ से ख़राब हो सकता है अगर मैंने इसे ज़्यादा टच किया तो। इसका ट्रीटमेंट हो जाए पूरा तो फिर इसके बाद आपको दिखाऊंगा कि कैसे मैंने इसको ठीक किया। और बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है एडेनियम में। Adenium में Flowering अगर आप चाहते हैं तो पानी इतना दें कि जितना प्लांट में सॉइल एब्जॉर्ब कर ले प्लांट, फिर उसे पूरा ले ले। ज़्यादा पानी देंगे तो आपका जो फ्लावर है वो गिरने लगेगा, प्लांट जो है वो रॉट करेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं हमारी वीडियोस पे नीचे और मैं आपको जल्दी रिप्लाई दूंगा। नई वीडियो किस पे डालूँ आप नीचे कमेंट में बताइएगा। Thank you, have a nice day.